दोस्तों, MAHESHWARI RASOI में आज हम बनाएंगे दो चटनियों के साथ में एक बहुत ही स्पेशल और काफ़ी फैंसी सा नाश्ता जो कि बनाने में बहुत ही आसान है, लेकिन इसे आप जिसके आगे भी सर्व करेंगे ना, एक बार तो फ्रेंड्स पूछेगा ज़रूर कि आपने बनाया कैसे। टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है, फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। हार्डली तीन से चार मिनट में आप इसे बनाकर तैयार कर लेंगे और इसके साथ ही इतना आसान है कि आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगे कमेंट करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है ना उसे प्रेस कर दें।
हाय गाइस, मैं कल्पना माहेश्वरी अपने चैनल MAHESHWARI RASOI में आप सभी का स्वागत करती हूँ।
दोस्तों, इस स्पेशल और फैंसी नाश्ते के साथ खाने के लिए एक स्पेशल चटनी बनाएंगे जो कि बहुत ही आसान है। बस एक कप पानी लें, उबलने के लिए छोड़ दें। जैसे ही उबाल आए उसके अंदर आप डाल दें दस पंद्रह ये सूखी हुई लाल मिर्च और इनका बीज वगैरह आपको नहीं डालना है, बस ऐसे ही डाल दीजिए। करीब डेढ़ से दो मिनट इन्हें पकाइए। डेढ़ से दो मिनट बाद फ्रेंड्स देखेंगे एक तो ये जो आड़ी टेढ़ी मिर्चें थी एकदम सीधी हो जाएंगी, थोड़ी सी फूल जाएंगी, यानी ये पककर तैयार हो गई हैं। तो बस जैसे ही ये पकी इसके अंदर हम डाल देंगे दो बड़े साइज के टमाटर। टमाटर को आप इस तरीके से रफली कट कर सकते हैं, आप चाहें तो दो पीस में कर सकते हैं, मर्जी आपकी है। और उसके बाद इसे करीब तीन मिनट पकाएंगे और तीन मिनट में परफेक्ट पककर तैयार हो जाएंगे। आपको इसके लिए जो सिर्फ टमाटर पकाने ना, इतने पकाने कि इनका स्किन निकलने लगे, बहुत ज़्यादा मैसी नहीं करना है। तो बस स्किन निकलने लगी है तो अब कर देते हैं गैस का फ्लेम ऑफ। और ऑफ करने के बाद में इसे कर देते हैं स्ट्रेनर में, जिससे इसका पानी भी ड्रेन आउट हो जाएगा और इसके साथ ही ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे। तो चलिए ठंडा करने के लिए मैं कर देती हूँ इसे एक अलग प्लेट में। और उसके बाद टमाटरों की स्किन यानी कि हम छिलका हटा देंगे और हम इसे डाल देंगे एक मिक्सी के जार में, क्योंकि एट लास्ट हमें इसे पीसना है। और ये देखिए एकदम बढ़िया और लाल रंग की हमारी चटनी तैयार हो गई है। चटनी का भी बेस तैयार हुआ है, अभी चटनी तैयार नहीं है। तो चटनी को पकाने के लिए गैस ऑन करिए, कढ़ाई रखिए और कढ़ाई में डाल दिया दो टेबल स्पून जितना कुकिंग ऑयल। फ्रेंड्स, अगर आप चटनी को प्रिजर्व करना चाहते हैं तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा डालें। अगर आप इसे इंस्टेंट खाने वाले हैं तो एकदम कम तेल में बन जाएगी। और ऑयल गर्म हो गया, उस उसके अंदर गई करीब दस बारह कलियां लहसुन की, जिसे एकदम बारीक बारीक कट किया है, क्योंकि हम बना रहे हैं लहसुन वाली तीखी चटनी। और ये गया एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा। अदरक डालने के बाद में आपको वेट नहीं करना है, साथ ही डाल देना है एकदम बारीक कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया, बहुत ज़्यादा नहीं। और ये गई फ्रेंड्स चटनी। तो चलिए अब चटनी को पका लेते हैं। तो उससे पहले डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से नमक, और बिल्कुल बाज़ार जैसे टेस्ट और कलर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून जितनी सोया सॉस। और इसमें हल्का सा मीठापन आ जाए उसके लिए एक टेबल स्पून जितनी टमाटो सॉस और आधा चम्मच जितनी चीनी। अगर आपको सिर्फ खट्टी और तीखी चटनी पसंद है तो जो मैंने बाद में चीनी डाली है ना उसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन सॉस ज़रूर डालें, उससे कलर भी इम्प्रूव हो जाएगा और साथ ही टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया करेगी।
और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा नींबू का रस। आप चाहे तो इसमें जगह विनेगर डाल सकते हैं, बस इसमें खटास आनी चाहिए। चटनी तैयार हुई। तो चलिए नाश्ता बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कप जितनी सूजी ले लिया है। नॉर्मल सूजी है, आप मोटी बारीक पतली जो भी सूजी हो वो ले लीजिए। उसके अंदर डालिए आधा चम्मच जितना नमक। नमक आपको सिर्फ आधा चम्मच डालना है। और दोनों चीज़ों को बढ़िया सा मिक्स कर लिया। और जैसे ही दोनों चीज़ें मिक्स हुई, मैंने ले लिया है आधा कप जितना घर का जमा हुआ गाढ़ा दही। बस दही में पानी बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर दही में पानी ज़्यादा है तो आप दही की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा दें। और उसे भी मिक्स कर लिया। और जितना दही लिया था बिल्कुल उतना ही ले लिया पानी, यानी आधा कप दही, आधा कप पानी और एक कप सूजी। सबको बस मिक्स भर किया और कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए एक साइड से रख दें, जिससे सूजी फूल जाए। इसी बीच हम बनाएंगे दूसरी अचार वाली चटनी जो कि अमेजिंग टेस्ट की होती है। तो उसके लिए फिर से मिक्सी का जार ले लिया और उसमें डाल दी ये तीखी वाली हरी मिर्चें और 8-10 कलियाँ लहसुन की डाल दी। और ये गया 3 टेबल स्पून जितना डेसिकेटेड कोकोनट। अगर आपके पास फ्रेश गोला है आप फ्रेश ले सकते हैं। और ये गया टेस्ट के हिसाब से नमक, और नमक इसमें थोड़ा सा कम जाएगा। और आधा चम्मच जितना जीरा डाल दिया। और ये मैंने लिया है फ्रेंड्स हींग का अचार, और इसकी जो चटनी बनती है ना अमेजिंग टेस्ट की बनती है। और उसके बाद आपको इसमें कोई ज़्यादा मसाले ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं है। और धनिया डाला, थोड़ा सा पानी डाला और ये देखिए एकदम बढ़िया सी हमारी चटनी तैयार हो गई है। तो चलिए इस चटनी को भी साइड से किया। अब देख लेते हैं अपना वो सूजी वाला मिश्रण। तो ये अब काफ़ी ड्राई सा हो गया, लेकिन परफेक्ट है। आपको इसमें भी बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। बस इसी मिश्रण को आप कर दीजिए मिक्सी के जार के अंदर। और इसमें अब हम डालेंगे 2 टेबल स्पून जितना बेसन। बेसन से सौंधापन भी बहुत आएगा, टेस्ट भी काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा पानी डाल दिया, सिर्फ 2 से 3 टेबल स्पून जितना। फ्रेंड्स इस नाश्ते को बनाने के लिए या तो आपको इस तरीके की जो केक सजाने वाली पॉलीथीन होती है ना उसकी ज़रूरत होगी, या आप जो नॉर्मल दूध की थैलियाँ होती हैं, फॉल की थैलियाँ होती हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो सॉस की बोतल होती है ये सभी घरों में होती है और इसमें एक नोजिल होता है। तो आपको इन तीनों में से जो भी मिले उसके साथ ही आप ये नाश्ता बना सकते हैं। और ये देखिए ये बैटर भी एकदम परफेक्ट तैयार हो गया है। एकदम स्मूथ आपका बैटर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा रनी नहीं होना चाहिए। तो मैंने इसे फिल कर लिया सॉस की बोतल के अंदर और बस इसका हम इस तरीके से कैप लगा देंगे। और अब कर लिया मैंने एक तवे को गरम। बस आपको भारी पैंते का तवा लेना है, थोड़ा सा देसी घी डालें या कुकिंग ऑयल कुछ भी डाल दें और टिश्यू पेपर से उसे अच्छे से वाइप कर दिया। तो चलिए अपना ये जलेबी डोसा बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, है ना बहुत ही आसान बनाना। और इस तरीके से हम छोटे छोटे सर्कल बनाते जाएंगे जिससे ये आपस में अच्छे से जॉइंट हो जाएगा। दोनों जो हमने ये सर्कल बनाए हैं उसके बीच में छोटे छोटे सर्कल बनाते जाइए और ये देखिए परफेक्ट एकदम बढ़िया हमारा जलेबी डोसा तैयार हुआ है। तो बस थोड़ा सा देसी घी और अप्लाई कर दिया। इसके लिए आपको किसी सांवर की ज़रूरत नहीं है, कोई स्टफिंग की ज़रूरत नहीं है। इन दोनों चटनियों के साथ सर्व करें, बहुत ही अमेजिंग लगती है। जैसे ये कलर्स आया, हमारा डोसा तैयार हो गया है। पलट पलट कर बढ़िया सा सेक लिया। तो चलिए इसे किया डिश आउट। सेम प्रोसेस से एक और डोसा तैयार कर लिया, उसमें भी थोड़ा सा देसी घी अप्लाई किया। और ये देखिए जब इस तरीके से ड्राई सा हो जाए, थोड़ा सा कलर ले जाए, बस उसी समय आप इसे टर्न कर दिया। और ये देखिए क्या बढ़िया हमारा एकदम फैंसी सा डोसा तैयार हो रहा है। मैंने कहा ना जो भी खाएगा वो पूछेगा ज़रूर कि आपने इतना फैंसी डोसा या इतना फैंसी नाश्ता बनाया कैसे। तो चलिए डोसे तो तैयार हो गए हैं, बारी आ गई प्लेटिंग की। पहले रखिए ये अपनी अचार वाली चटनी, उसके साथ ही लहसुन वाली तीखी चटनी, और ये रखिए अपने बहुत ही फैंसी से डोसे जो कि खाने में अमेजिंग टेस्ट के हैं। अगर आपने इन्हें एक बार बनाया ना फ्रेंड्स, आप इसे बार बार बनाएंगे, कोई भी आएगा ना तो आपका ज़रूर मन करेगा। चलिए वही वाले डोसे ट्राई करते हैं, क्योंकि बनाना तो आपने देख ही लिया, बहुत ही आसान है, टेस्ट आपको पता ही चल गया कि बहुत ही बढ़िया है। तो क्या ना लोगों की तारीफ़ें ली जाएं। अब इसे आप चटनी के साथ सर्व करें, सिर्फ सॉस के साथ सर्व करें, अमेजिंग टेस्ट की है। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो, तो प्लीज़ लाइक करने के साथ साथ कमेंट ज़रूर कर दें।
एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें और फीडबैक में मुझे भी बताएं रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें।